फाइनली one piece का मांगा चैप्टर 1063 के स्पॉयलर्स आ चुके हैं और ये जो है चैप्टर का स्पॉइलर जिस प्रकार से था, थोड़ा ज्यादा स्पॉइलर आया है और ये स्पॉइलर काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट तो दिख रहा है, लेकिन यार जानते हो पूरा चैप्टर का स्पॉइलर रीड करने के बाद मुझे सबसे ज्यादा इंटरेस्टिंग लगा इसका कवर पेज को लेके। अब इन सब चीजों के बारे में मैं आज इस वीडियो में बात करूंगा, सो चलो बात करते हैं स्पॉयलर्स को लेके। सबसे पहले तो चैप्टर का टाइटल my only family, ये चीज हमें सीधा सीधा इशारा कर रहा है ज्वेलरी बॉनी और कुमा के रिलेशनशिप को। ये दोनों को देख करके ही ये टाइटल रखा गया है। नेक्स्ट बात करते हैं स्पॉइलर के हिसाब से ये बताया जा रहा है कि कवर पेज में क्रैकर जो है बर्फ से जम चुका है और ब्रूली जो है वो रो रही है। इस वजह से नहीं कि क्रैकर जो है बर्फ से जम गया, बल्कि ये कि पुडिंग किडनैप हो चुकी है। ब्रूली कहती है कि पुडिंग को किसी ने किडनैप कर लिया है। अब किसने किया है मैं बताता हूं। देखो यार, जिस हिसाब से बर्फ वाली पावर हमें दिखाई जा रही है, ये और कोई नहीं आओकीजी हो सकता है। और आओकीजी यहां पर आया क्यों है? पुडिंग को किडनैप करने के लिए। और उसको ये ले जा रहा है क्यों? ताकि उसका जो आई है, उसके पास तीन आंख है, याद होगा, वो अपने थर्ड आई का अवेकनिंग करके वो पॉनिक्लिफ को रीड कर सकती है। और फिलहाल के टाइम पे आओकीजी कोई मरीन नहीं है, मतलब ये कि ब्लैक बियर्ड भी अब one piece के पीछे जाएगा। खैर इस बारे में मैं अलग से वीडियो बना के बताऊंगा, तो उसके लिए वेट करो। नेक्स्ट स्पॉइलर की तरफ बढ़ते हैं। Luffy, Chopper, Jinbe and Bonney change their clothes with a special Vegapunk's machine. हाँ भाई, ये चीज तो सबसे ज्यादा जरूरी था, कपड़ा ही चेंज करना था। वैसे लूफी जिस भी आइलैंड पे जाता उस हिसाब से उसके कपड़े चेंज होते रहते हैं, तो ये कोई नई बात नहीं है। प्लस ये भी लिखा है कि Luffy, Chopper and Bonney wear futuristic clothes and Jinbe wears Hawaiian clothes. ठीक है भैया, कपड़ों से कुछ लेना देना नहीं है, क्योंकि ये कपड़े कोई पावर सिस्टम नहीं दिखाते हैं, पावर लेवल नहीं बताते हैं, तो कपड़े अपने अपने डिजाइन के हैं। इन्हें जब चैप्टर आएगा तो बहुत अच्छे से देख लेना। Next, they meet Kuma, a police robot with uniform. He is a different from the real Kuma. He wears round sunglasses and has robotic soldiers. अब देखो भैया, यहाँ पर जो चौकीदारी के लिए डॉक्टर वेगापंक ने कुमा का रोबोट बना के रखा है। और क्या ये बॉनी का बाप है? नहीं, ये बस उसका कॉपी है, क्लोन है, रोबोट है, जो कहना चाहो कह सकते हो। प्लस उसके साथ और भी क्लोन वाले रोबोट्स हैं। देखो ये आइलैंड पूरी तरह से रोबोट वाला दिखाया जाएगा, फ्यूचरिस्टिक चीजें होंगी और इतना ज्यादा एडवांस टेक्नोलॉजी मैं चाहूंगा जिनबे, मैंने जिनबे कह दिया क्या, सॉरी, फ्रैंकी जो है काफी ज्यादा चीजें सीख के जाए डॉक्टर वेगापंक से। Next, Kuma attacks them. Luffy is about to punch Kuma but Bonney stops him. अब देखो मुझे कुछ बताने की जरूरत नहीं है, वो जो कुमा वाला जो रोबोट है वो हमला कर देता है लूफी लोग के ऊपर और लूफी उसको रिटर्न पंच करने वाला ही होता है, बॉनी उसे रोक देती है। अब वो क्यों रोकती है? Bonnie says Kuma is her real father and her only family. We can see an image of younger Kuma holding Bonnie when she was a child. अब देखो यार बॉनी, थोड़ा तो दिमाग लगाओ, इतना ज्यादा इमोशनल करने की जरूरत नहीं है। भले ही वो तुम्हारा बाप का क्लोन है, लेकिन तुम्हारा बाप अभी रेवोल्यूशनरी आर्मी के साथ है, वो ठीक भी हो जाएगा, वो बस उसका क्लोन है। अब इसका मतलब ये नहीं कि वो तुम्हारे पर हमला कर रहा है तो तुम खुद की रक्षा भी ना करो। खैर क्या कर सकते हैं, इमोशनल अत्याचार चल रहा है। Next spoiler, no news about Zoro group in the chapter. देखो यार सांजी फैंस भड़कने वाले because ये स्पॉइलर में जोरो ग्रुप का आ गया। वैसे सांजी ग्रुप भी कह सकते थे, लेकिन दोनों साला झगड़ते रहते हैं, अगर सांजी फैंस को पता चल गया तो वो झगड़ पड़ेंगे। खैर चैप्टर में कुछ पता नहीं चल रहा है सेकंड ग्रुप के बारे में, मैं सेकंड ग्रुप ही बोलूंगा because वहां पर सांजी और जोरो दोनों है। इसके बारे में क्यों नहीं बताया जा रहा पता नहीं, देखते हैं आगे क्या होता है। नेक्स्ट हमें दूसरा जगह का सीन दिखाया जाता है जहां पर हमें यह बताया जाता है कि जो ब्लैक बियर्ड है वो लॉ के ऊपर हमला कर देता है, वो भी बीच समुंदर में। दोनों ही डेविल फ्रूट यूजर है और वहां पर जाके हमला कर देता है। ठीक है भाई, मेरे हिसाब से लॉ को क्या करना चाहिए पता है? ब्लैक बियर्ड अगर शिप में है ना, सीधा रूम और शिप को कहीं और ट्रांसफर कर दो, पूरा का पूरा ब्लैक बियर्ड क्रू जो है समुंदर में गिर जाएगा, साले मर जाए। और ऊपर से लॉ का शिप तो यार सबमरीन है तो टेंशन का बात नहीं है, और ब्लैक बियर्ड अगर समुंदर में गिरे तो वो तो अपना डेविल फ्रूट पावर यूज ही नहीं कर पाएगा। आप देखो अगर मैं लॉ होता तो ऐसा ही ट्रिक यूज करता, लेकिन जानते हो ओडा लिख रहा है तो ये सारी चीजें नहीं होंगी। प्लस हमें यहाँ पर यह भी बताया जाता है ब्लैक बियर्ड उसके साथ कुछ बंदे लेकर के आया है, जिनमें से एक है जीसस बर्गस, वैन एगवार, वही स्नाइपर, डॉक्यू एंड स्ट्रॉन्गर। भाई नाम भी ओडा ने क्या ही दिया है। खैर अब ये जितने भी है ये सब डेविल फ्रूट यूजर है, इसीलिए तो मैंने कहा अगर वो शिप में है ना, सीधे भाई शिप को रूम और कहीं और जाके भेज दो, टेलीपोर्ट, सीधा समुद्र में गिरेंगे, खत्म, झंझटे नहीं। लेकिन लॉ ये सब चीज नहीं करेगा। यहाँ पर हमें जो है ब्लैक बियर्ड के जितने भी मेंबर्स है जो कि वो लेकर के आया है, उनके डेविल फ्रूट पावर्स के बारे में बताया जाता है। पहला आता है जीसस बर्गस, जिसके पास है Riki Riki no Mi, he has abnormal strength, उसके पास काफी ज्यादा मात्रा में स्ट्रेंथ है। अब देखो जीसस बर्गस जो है पहले डेविल फ्रूट यूजर नहीं हुआ करता था, लेकिन अभी के टाइम पे उसके पास डेविल फ्रूट पावर आ चुका है। जब उसके पास पावर नहीं था, ड्रेस रोजा आर्क में सैबो ने क्या ही बजा डाला था। अब देखो अगर उसके पास डेविल फ्रूट पावर है तो इसका मतलब ये नहीं होता कि सैबो उसको नहीं बजा सकता। अभी भी मेरे को लगता है कि सैबो बजा डालेगा और मुझे पूरा भरोसा है कि लॉ भी उसको बजा सकता है, कोई दिक्कत का बात नहीं है। फिर आता है डॉक क्यू, जिसके पास है Shiku Shiku no Mi, he can infect people with sickness. अजीबो गरीब पावर है यार, बीमार कर सकता है लौंडा दूसरों को। नेक्स्ट वैन अगवार, जिसके पास है वापू वापू नोमी, नाम बड़े अजीब अजीब हैं यार जापानीज में, वो लोगों को टेलीपोर्ट कर सकता है। मतलब लॉ के डेविल फ्रूट का सस्ता वर्जन एक तरह से कह सकते हैं। फाइनल आता है स्ट्रॉन्गर, जिसके पास है Uma Uma no Mi mythical Zoan model Pegasus. भाई हम सोच रहे थे जितने अभी तक हमें मिथिकल जोआन दिखाए गए हैं उतने ही होंगे, लेकिन अभी एक और ओडा ने इंट्रोड्यूस कर दिया है और उसके पास पेगासस वाली पावर है। प्लस मिथिकल जोआन होने की वजह से उसका डेविल फ्रूट खुद से सोच सकता है, उसके पास खुद का विल है। तो यार इस डेविल फ्रूट का अवेकनिंग मैं देखना चाहूंगा। खैर इसके बाद और भी स्पॉयलर्स है। लॉ क्या करता है, बगल वाले आइलैंड में भाग जाता है, जिसका जवाब देते हुए वैन एगवार जीसस बर्गस को वहां पर टेलीपोर्ट कर देता है। प्लस जो बर्गस है वो लॉ से पहले ही टेलीपोर्ट हो जाता है, मतलब ये कि वैन एगवार उससे ज्यादा फास्ट टेलीपोर्टेशन कर सकता है। खैर यहां पर जो स्पॉइलर में कुछ समझ नहीं आ रहा है, जब चैप्टर आएगा और ज्यादा डिटेल में समझ में आ जाएगा। नेक्स्ट, बर्गस क्या करता है, वो अपने बाएं हाथ से पूरा का पूरा पहाड़ उठा करके लॉ के ऊपर फेंक देता है। इसके बाद हमें नेक्स्ट स्पॉइलर में यह बताया जाता है डॉग क्यू स्ट्रॉन्गर के ऊपर सवारी करते हुए, अब तुम्हें याद ही होगा कि उसका डेविल फ्रूट है पेगासस वाला स्ट्रॉन्गर का, तो जोआन डेविल फ्रूट होने की वजह से वो स्ट्रॉन्गर जो है पेगासस में ट्रांसफॉर्म हो सकता है। और डॉग क्यू क्या करता है, उसके ऊपर बैठ करके उड़ते हुए वहां पे आता है। प्लस ब्लैक बियर्ड उन सब के ऊपर है, मेरे को ये चीज पल्ले नहीं पड़ा वो किस तरह से बताया है। इसके बाद आता है नेक्स्ट स्पॉइलर, डॉग क्यू क्या करता है, अपनी पावर को यूज करता है लॉ को विमेन में ट्रांसफॉर्म करने के लिए, लेकिन लॉ क्या करता है, वो अपनी हाकी की मदद से वहां से छूट के निकल जाता है। अब देखो लॉ का कहना यह है कि वो स्ट्रॉन्ग हाकी से डेविल फ्रूट पावर को नलिफाई कर सकता है। प्लस वो ये भी कहता है इन सारी चीजों को वो कब सीखता है, बिग मॉम एंड काइडो के साथ जब उन लोग का लड़ाई हो रहा था तब उसको इन सब का बारे में पता चला, जो कि बहुत अच्छी बात है, लड़ाई से एक्सपीरियंस आया है। इसके बाद next spoiler, Blackbeard appears in front of Law. Blackbeard was wondering which one of the three captains that left Wano Kuni will cross path with him first. Plus मैं एक चीज बता दूं, यहां पर हमें फाइनल फाइट के दौरान ये बताया गया है कि फाइनल पेज में हम लॉ और ब्लैक बियर्ड को लड़ाई के लिए तैयार होते हुए देख सकते हैं। मैं बस ओडा से यही रिक्वेस्ट करता हूं, ये जो फाइट होगा इसको बैकग्राउंड में ना चलने दे, इस लड़ाई को जो है ओडा ड्रॉ करके हमें दिखाए, भाई डायरेक्ट रिजल्ट ना बता दे, जिस तरह से ज्यादातर फाइट जो है ऑफ स्क्रीन ओडा करता है। प्लस यहां पर जो है ब्लैक बियर्ड क्या करने आया है, लॉ के रोड पॉनिक्लिफ लेने के लिए आया है। और देखो सिंपल लॉ का कहना है जो जीतेगा वो लेके जाएगा, और इसी के साथ चैप्टर जो है एंड हो जाता है। साथ ही साथ नो ब्रेक नेक्स्ट वीक, मतलब हमें एक और चैप्टर देखने को मिलेगा, फिर ओडा ब्रेक में जाएगा। अब देखो ये जिस हिसाब से दिखाया जा रहा है ना, ब्लैक बियर्ड को दिखाया जा रहा है, लॉ को दिखाया जा रहा है, मुझे पता है लॉ उतना ज्यादा स्ट्रांग नहीं है, लेकिन लॉ बहुत गंदा कूटेगा ब्लैक बियर्ड को, because जो हाल उसने लिलिन का किया था यहाँ पर हो सकता है ब्लैक बियर्ड के साथ भी करता हुआ नजर आए।
अब देखो ब्लैक बियर्ड के साथ सीन ही यही है कि उसके पास दो दो डेविल फ्रूट पावर है, बस इसी वजह से ज्यादा खतरा लगता है और एक नंबर का साला कमीना है। साथ ही साथ लॉ का क्रू उतना ज्यादा स्ट्रांग नहीं है, लूफी का जैसे स्ट्रांग है, लॉ अकेला है, वो किसी पे ज्यादा भरोसा नहीं कर सकता है कि भाई उसको कोई कवर दे, तो इस वजह से दिक्कत आ सकता है। खैर चलो देखते हैं आगे क्या होता है। और हाँ, पूरे चैप्टर में जो स्पॉइलर आए थे उससे ज्यादा मैं एक्साइटेड हो गया किस पार्ट को लेके पता है, कवर पेज को लेकर के, क्योंकि पुडिंग किडनैप हो चुकी है और उसको किसने किया, ऑब्वियस सी बात है आओकीजी नहीं किया होगा। खैर देखो इस बारे में बात और ज्यादा डिटेल में करेंगे जब चैप्टर आएगा, साथ ही साथ आओकीजी के ऊपर भी वीडियो आएगा। खैर देखो फिलहाल के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आए लाइक करो, चैनल पे नया आएगा इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर देना और हाँ मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करना मत भूलना। तो यार मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, फिलहाल के लिए बाय।